कुंदन के पिता गोवर्धन तिवारी गांव के प्रसिद्ध पंडित थे, लेकिन वो अपने बेटे कुंदन को मंत्र पढ़ना सिखा नहीं पाए। उसके कुछ दिनों के बाद गोवर्धन तिवारी की मृत्यु हो गई और कुंदन बीच मझधार में फंस गया।
रतन चाचा, मुझे 2 किलो चावल दीजिए ना।
नहीं कुंदन, आज से मैं तुझे उधार नहीं दूंगा। वो तो तेरे पिताजी पारिवारिक पंडित थे हमारे, इसीलिए उधार दिया करता था। सुनो, गांव में नमक की मांग है, इसलिए तुम नमक का व्यापार करो।
पैसे कहां से मिलेंगे?
हाँ ये तो है। वैसे कान्हा एक जवान लड़के की तलाश कर रहा था जो उसके साथ मछली पकड़ने जा सके। बता, कर पाएगा? बता, एक बार जाकर मिल तो ले।
सच में? अच्छा, मैं इसी वक्त जाता हूँ। कन्हैया चाचा, कन्हैया चाचा, वो मैं कह रहा था कि आप मुझे अपने साथ रख लीजिए।
अच्छा ठीक है ठीक है, तो फिर कल सुबह आ जाना, ठीक है?
अब ये देखो कुंदन, अच्छी तरह से देखो समुद्र में किस तरह से जाल फेंका जाता है।
देख लिया चाचा?
हाँ, अच्छी तरह से देखकर सीख लो बेटा। <laughs> अब चलो, अब जाल खींचो, जाल खींचो।
हाँ चाचा, ये देखिए। अरे
हाय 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 हाय, सारी मछलियां भागकर निकल रही हैं। हाय रे हाय, सारी मेहनत बेकार जा रही है। अब हम क्या करेंगे? जाओ जाओ, अब तुम्हें कुछ भी करने की जरूरत नहीं। जाओ यहाँ से, जाओ।
बस कन्हैया चाचा ने भी मुझे भगा दिया। अब मैं क्या करूंगा, मुझे तो कुछ आता भी नहीं है। अरे ये क्या, अब वहां जाता हूँ, उनकी मदद करने पर शायद कुछ पैसे मुझे मिल जाए। जाकर मजदूरी ही कर लेता हूँ। चाचा जी, ये बोरिया गाड़ी में रख दूं?
अगर तुम कह रहे हो तो ठीक है, लाद दो। अगर तुमने लाद दिया तो फिर मैं तुम्हें 5 रुपए दूंगा, समझे?
अरे अरे नहीं, वो गिर गया।
मुझे पता था तुम्हारी वजह से मेरा एक बोरी आटा बर्बाद हो जाएगा। जाओ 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 यहाँ से। ना ही मंत्र पढ़ना सीख पाए और ना ही कोई दूसरा काम करना। तुमसे कुछ भी नहीं होगा, कुछ भी नहीं होगा। जाओ यहाँ से, जाओ।
तेरी की, मुझे कोई काम करना नहीं आता। नहीं, मुझसे कुछ भी नहीं हो पाएगा। मैं इसी समुद्र के पानी में डूब के मर जाऊंगा। बचाओ, बचाओ, कोई है? छी, कितना नमकीन पानी है। छी छी। अरे नमकीन मतलब नमक। हाँ, नमक का व्यापार। गांव में नमक की बहुत मांग है। तो ठीक है, अब से मैं नमक ही बनाऊंगा। लेकिन मैं कहां पर बनाऊंगा? मेरे पास तो कोई जगह भी नहीं।
ओ भाई, ओ भैया, अपने आप में क्या बड़बड़ा रहे हो तुम?
भैया मैं वो कह रहा था कि आपने एक बार तो मेरी जान बचा ली, लेकिन अगर मुझे एक टुकड़ा जमीन नहीं मिला तो मुझे फिर से दोबारा जान देनी पड़ जाएगी।
ठीक है, तो मेरे साथ चल सकते हो। देखो ये वाली, यही मेरी जमीन है, बेकार पड़ी है। एक बार समुद्र का पानी घुस गया था, उसी वजह से बेकार है।
तो फिर ठीक है, मैं ये जमीन लूंगा,
पैसे दे देना, लेकिन इसका करोगे क्या?
नमक बनाऊंगा।
नमक? वाह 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 वाह, ठीक है ठीक है ठीक है। मेरे गांव में नमक की बहुत मांग है।
सच में? इस गांव में भी?
हाँ
हमें बहुत गहरी खुदाई करनी पड़ेगी। हाँ
हाँ ठीक है। कुंदन भैया, समुद्र का पानी आ रहा है।
अरे आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, पानी आ रहा है।
अरे अरे, इसमें तो समुद्र का पानी भरता ही जा रहा है।
हाँ, अब हमारा काम है लकड़ी का इंतजाम करके उसे जलाना। लकड़ी जलाते ही सारा पानी भाप बनकर उड़ जाएगा और रह जाएगा सिर्फ नमक।
वाह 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 वाह, आप तो बहुत होशियार हो भैया। आपको बेवकूफ किसने कहा?
वही गांव वालों ने। <laughs>
<laughs> जाता हूँ जाता हूँ, मैं जाता हूँ, मैं लकड़ी का इंतजाम करके आता हूँ।
मैं अब इस नाले के मुंह को बंद कर देता हूं।
भैया लकड़ी लकड़ी लेकर आया हूँ आपके लिए।
जला दीजिए, जला दीजिए।
पानी उबल रहा है।
हाँ, उसके बाद उसे इकट्ठा कर लेंगे।
भैया, मैंने गांव के सभी दुकानदारों से कह दिया है और वो सभी तैयार हैं, बिल्कुल तैयार।
वाह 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 वाह, ये तो अच्छी बात है। <laughs>
पैकेट कितने के हैं?
20 रुपए।
अच्छा ठीक है ठीक है, 10 पैकेट दे दीजिए। ये लीजिए पैसे। सलाम साहब।
ये लो तुम्हारी बेटी के लिए दवाई।
धन्यवाद धन्यवाद साहब, आप बहुत दयालु हैं साहब।
ड्राइवर, गाड़ी स्टार्ट करके सीधे मेरे गांव ले चलो।
कौन कौन हो तुम?
मैं चाचा जी, मैं कुंदन।
क्या हमारे गोवर्धन तिवारी का बेटा कुंदन?
हाँ चाचा जी,
लेकिन तुम इतने बड़े आदमी कैसे बन गए, ये तो बताओ बेटा।
उस दिन आपने मुझे सुझाव दिया था ना कि नमक का व्यापार करो, मैं वही करता हूँ।
वाह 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 वाह, तो फिर हमारे गांव वालों को नमक की सप्लाई करो ना, क्यों नहीं करते हो?
चाहिए, हमें भी चाहिए।
अरे करूंगा करूंगा, आज मैं उसी वजह से यहाँ लौट कर आया हूँ। मैं गांव वालों के लिए यहाँ एक नमक का गोदाम बनाऊंगा और मेरे द्वारा बनाए गए नमक का नाम रखूंगा गोवर्धन नमक। क्यों? और आज मैं सभी को एक एक पैकेट नमक उपहार के तौर पर दूंगा।
वाह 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 वाह, यही तो गोवर्धन बाबू के बेटे का असर है। जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, गोवर्धन तिवारी के बेटे की जय हो, जय हो।